नमस्कार, Bharat Homeopathy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं vitiligo के पेशेंट्स बढ़ते हुए vitiligo को कैसे रोक सकते हैं। तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना होगा vitiligo को। Vitiligo होता कैसे है? Vitiligo एक auto-immune disorder है। अगर आप एक vitiligo के पेशेंट हैं तो आपको इतना तो पता ही होगा, लेकिन मैं फिर भी बता देता हूं, auto-immune disorder का मतलब यह है कि जब आपका इम्यूनिटी सिस्टम आपके body में एक्टिव सेल्स को डिस्ट्रॉय करने लग जाता है, जो सेल्स आपकी body की एक्टिविटीज में रिक्वायर्ड होते हैं उनको डिस्ट्रॉय करने लग जाता है, तभी उस डिजीज को हम auto-immune disorder बोलते हैं। और यही vitiligo में भी होता है। Vitiligo में आपका immune system melanocyte cells को डिस्ट्रॉय करने लग जाता है, जिसकी वजह से आपकी body में melanin का प्रोडक्शन कम हो जाता है। और जब आपकी body में melanin का प्रोडक्शन कम होता है तो उसका रिजल्ट क्या होता है कि आपकी skin का जो पिगमेंट है, जो आपकी skin के कलर का पिगमेंट है, वो नहीं हो पाता और आपको आपकी skin पर सफेद दाग दिखने लग जाते हैं, वाइट पैचेस दिखने लग जाते हैं। अब आपको समझना होगा कि आप इन वाइट पैचेस से कैसे बच सकते हैं या इनको बढ़ने से कैसे रोक सकते हैं। अब आपको इतना समझ आ गया कि melanin के प्रोडक्शन की वजह से melanin कम हो रहा है, उसकी वजह से आपके skin पर जो वाइट पैचेस दिख रहे हैं वो दिख रहे हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपको कोशिश करनी है कि आप अपनी body में melanin के प्रोडक्शन को बढ़ाएं या फिर melanin के प्रोडक्शन के लॉस को रोकें। तो ऐसे में आपके लिए सबसे पहले ऑप्शन रहेगा पपीता यानी Papaya. ये एक बहुत ही अच्छा फूड है आपके लिए अगर आप एक vitiligo के पेशेंट हैं। अगर आप पपीता डेली बेसिस पर खाते हैं या आप पपीता के जूस को डेली बेसिस पर पीते हैं तो ये आपकी body में melanin का जो लॉस हो रहा है due to auto immune disorder उसको रोकने में मदद करता है और आपकी body में melanin के प्रोडक्शन को बढ़ाता है। तो ऐसे में पपीता आपके लिए बहुत फायदेमंद रहने वाला है। तो अगर आप vitiligo के पेशेंट हैं तो पपीते को आप अपनी डाइट में रेगुलर बेसिस पर इंक्लूड कर लें। वहीं आप पपीते को काट कर अपने vitiligo वाले हिस्से पर यानी अपने सफेद दाग पर रब कर सकते हैं और उसको सूखने तक, ड्राई होने तक रखें। उसके बाद आप उसको वॉश कर लें। इससे भी आप देखेंगे आपके जो वाइट पैचेस हैं वो धीरे-धीरे फेड हो जाएंगे और जो आपका skin का कलर नॉर्मल कलर है उसी में आ जाएंगे। तो आप इस तरीके से भी आप अपने vitiligo की प्रॉब्लम से बच सकते हैं। दूसरा तरीका जो आपको फॉलो करना है वो है आप कॉपर वेसल्स में पानी पिएं। खाना खाते हैं तो आप कॉपर वेसल्स में खाएं। इससे क्या होता है, जो आपकी body में melanin का प्रोडक्शन है जो डिस्ट्रॉय हो रहा है because of auto immune disorder, ये कॉपर जब आपकी body में जाता है तो आपकी body में melanin के प्रोडक्शन को इम्प्रूव करता है, आपकी body में melanin का प्रोडक्शन बढ़ता है। तो ऐसे में कॉपर आपके लिए बेनिफिशियल है। जो भी vitiligo के पेशेंट्स होते हैं उनमें अक्सर देखा जाता है उनकी body में कॉपर की अमाउंट बहुत कम हो जाती है। तो आपको कॉपर को अपनी body में डालने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप कॉपर वेसल्स में खाना खाएं, आप कॉपर वेसल्स में पानी पिएं। वहीं तीसरी चीज जो आपकी vitiligo के प्रोग्रेशन को रोकती है वो है Walnut. Walnut के इतने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं skin के लिए, तो वहीं Walnut आपकी vitiligo की प्रॉब्लम में भी बहुत मदद करता है। आप दिन में कम से कम पाँच Walnut यानी अखरोट खाएं, इससे आपकी vitiligo की प्रॉब्लम कम होगी, जो सफ़ेद दाग आपको देखने को मिल रहे हैं वो कम होंगे। वहीं मैं आपको Walnut से यानी अखरोट से एक और तरीके से बताता हूं कि आप कैसे Walnut का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अखरोट को पीस लें, उसमें पानी मिलाएं और फिर उस मिक्सचर को आप अपने सफ़ेद दागों पर लगाएं। आप उसे 15 से 20 मिनट तक लगा कर रखें और उसके बाद हल्के हल्के हाथों से उसे पानी के साथ धो दें। तो आप देखेंगे जो आपके सफ़ेद दाग हैं वो धीरे धीरे फेड होने लगेंगे, आपकी नॉर्मल skin कलर के साथ मैच होने लगेगा आपकी skin का कलर। वहीं चौथी चीज जो आपको करनी है, आपको अपने खाने में जिंक की अमाउंट बढ़ानी है। अक्सर देखा जाता है जो vitiligo के पेशेंट्स होते हैं उनकी body में जिंक की अमाउंट कम हो जाती है और जब उनकी body में जिंक की अमाउंट कम होती है तो इससे उनके जो रिकवरी प्रोसेस होती है वो बहुत स्लो हो जाती है। तो ऐसे में आप अपनी डाइट में ऐसे फूड्स को इंक्लूड करें जो जिंक रिच हों, क्योंकि ये आपकी रिकवरी में काफ़ी अच्छी मदद करते हैं। वहीं पांचवी चीज जो vitiligo के पेशेंट्स को करनी है, उन्हें अपनी डाइट में विटामिन सी को इंक्लूड करना है। विटामिन सी की कमी की वजह से vitiligo और ज़्यादा एग्रीवेट हो जाता है। और विटामिन की बात करें तो विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व, ये वो कुछ विटामिन्स हैं जिनकी कमी से vitiligo और ज़्यादा एग्रीवेट होता है। तो आप इन विटामिन्स को फुलफिल करें। विटामिन सी की बात करें तो विटामिन सी में सिट्रस फ्रूट्स आ जाते हैं, जो भी खट्टे फल होते हैं वो आते हैं, जैसे संतरा है, मौसमी है, नींबू है। तो होम्योपैथी ट्रीटमेंट में आप इन सब का इस्तेमाल कर सकते हैं, इन सबको खा सकते हैं। लेकिन अगर आप आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो आप इन सब चीज़ों को नहीं खा सकते। अब होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में आप इन चीज़ों को खा सकते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप इन्हें एक्सेसिव अमाउंट में खा लें, नहीं, आपको इनकी अमाउंट का खास ध्यान रखना है, आप इन्हें लिमिटेड अमाउंट में ही खा सकते हैं। वहीं आप ब्रोकली, स्ट्रॉबेरीज, कीवीज के थ्रू भी विटामिन सी की फुलफिलमेंट कर सकते हैं अपनी body में। ये आपके vitiligo को ठीक करने में काफ़ी मदद करती हैं और अगर आपकी vitiligo की प्रॉब्लम बढ़ रही है तो उसको भी रोकने में काफ़ी मदद करता है। वहीं आपको एक बात का खास ध्यान और रखना है कि आप कोई भी ऐसा फूड आइटम ना खाएं जिनकी तासीर अलग-अलग होती है। जैसे अगर आप चाय पी रहे हैं, उसके बाद तुरंत बाद आप कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं, ठंडी कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, तो इसकी तासीर बिल्कुल अलग है। अगर आप दूध पी रहे हैं उसके साथ आप मछली खा लेते हैं तो ये भी गलत है। तो इससे क्या होता है कि आपकी body में एलर्जीज हो सकती हैं और आपका vitiligo एग्रीवेट हो सकता है, तो आपको इससे भी बचना है। तो आज इस वीडियो में मैंने आपको बताया कैसे आप vitiligo की प्रॉब्लम से बच सकते हैं और कैसे आप अपने vitiligo को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो समझ आई है तो आप इस वीडियो को लाइक करें। साथ ही अगर आप vitiligo के पेशेंट हैं और, और आपको लगता है आपकी इस समस्या का कोई इलाज नहीं है तो आप गलत हैं, क्योंकि vitiligo के पेशेंट्स ठीक भी होते हैं और Bharat Homeopathy ने कई ऐसे पेशेंट्स को ठीक किया है जिनके सफ़ेद दाग की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी, लेकिन Bharat Homeopathy में आने के बाद उनके जो सफ़ेद दाग थे वो धीरे धीरे कम होने लगे हैं। कुछ रिकवरी प्रोसेसेस में हैं, कुछ ठीक हो गए हैं। तो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन कितनी जल्दी पेशेंट ठीक होता है। तो आज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर करें। साथ ही अगर आप ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस और देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.